ओम महालक्ष्मी नमो नमः। नींबू के ये चार अचूक उपाय नौकरी व्यापार में दिलाएंगे अपार सफलता, कभी नहीं होगी धन की कमी। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में कई ऐसे उपाय बताए गए हैं जिसे अपनाकर कई तरह के संकट को दूर किया जा सकता है। कई बार कड़ी मेहनत के बाद भी व्यक्ति को कामयाबी नहीं मिलती है, क्योंकि उस समय उनका भाग्य उनका साथ नहीं देता, जिसकी वजह से लोगों के जीवन में आर्थिक तंगी बनी रहती है। ऐसा वास्तु दोष के कारण भी हो सकता है। अगर आपके साथ भी ऐसा ही कुछ हो रहा है तो आज हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताने वाले हैं जिसकी मदद से आप इन समस्याओं से निजात पा सकते हैं। इन उपायों को करने के लिए आपको एक नींबू की जरूरत पड़ेगी। नींबू के इन उपायों को करने से आपका भाग्य चमक सकता है। तो आइए जानते हैं नींबू के इन उपायों के बारे में। दोस्तों, अगर आपको हर मोड़ पर विफलताओं का सामना करना पड़ रहा है तो आप अपनी किस्मत चमकाने के लिए एक नींबू ले और उसे अपने ऊपर सात बार वार कर नींबू को दो टुकड़े में बांट ले और इसके बाद इन टुकड़ों को किसी सुनसान जगह पर दाएं हाथ का नींबू बाएं तरफ और बाएं हाथ का नींबू दाईं तरफ फेंक दे। इसके बाद फिर सीधे अपने घर आ जाए। इस उपाय को करने से आपका सोया हुआ भाग्य जाग जाएगा। साथ ही नौकरी में अगर आपको सफलता नहीं मिल रही है तो इसके लिए सुबह के समय एक नींबू लेकर उसमें चार लौंग फूल गाड़ दे और इसके बाद किसी भी हनुमान मंदिर में जाए और उस नींबू को हनुमान जी को चढ़ाए। इसके बाद हनुमान चालीसा का पाठ करे और हनुमान जी को प्रार्थना करे। मान्यताओं के अनुसार इस उपाय को करने से व्यक्ति को नौकरी संबंधी समस्याओं से छुटकारा मिलता है। इसके साथ ही अगर आपको किसी की बुरी नज़र लग गई है तो एक नींबू ले और उसे सिर से पाँव तक सात बार उतार ले। इसके बाद इसे चार भागों में काटकर किसी चौराहे पर फेंक दे। इस उपाय को करने के बाद दोबारा पीछे मुड़कर न देखे। साथ ही अगर आपको कड़ी मेहनत करने के बाद भी व्यापार आदि में सफलता नहीं मिल रही है तो हर शनिवार को ऑफिस या दुकान की चारों दीवारों को नींबू से स्पर्श कर इसके चार टुकड़े कर चौराहे पर चारों दिशाओं में एक एक टुकड़ा फेंक दे। ऐसा करने से नकारात्मक ऊर्जा दूर होगी और व्यक्ति का बिजनेस सही चलने लगेगा। ओम महालक्ष्मी नमो नमः। धन्यवाद।